Hello children, how are you? Today we are going to learn about water. Water, जिसे हम पानी या जल भी कहते हैं. Children, why do you need water? यानि आपको पानी की जरूरत क्यों होती है? All living beings need water to live. सभी को जीवित रहने के लिए पानी बहुत जरूरी है क्योंकि प्यारे बच्चो जल ही जीवन है. Dear children, today we will discuss about different uses of water. Number one, drinking. Water is used for drinking. बच्चों, क्या आप जानते हैं कि हमें स्वस्थ रहने के लिए दिन में कम से कम आठ गलास पानी पीना चाहिए? Cleaning the flow. फर्ष को साफ करने के लिए भी water की जरूरत होती है. आपके घर और स्कूर में फर्ष को पानी से ही साफ किया जाता है. Baiting. Water is used for bathing also. Cleaning objects. आपकी car, scooter, bike यह cycle. इनको साफ करने के लिए भी पानी बहुत उप्योगी है. Cooking the food. खाना पकाने के लिए भी पानी बहुत जरूरी है. फलों और सबजियों के धोने के लिए भी पानी हमें चाहिए. Washing utensils. खाना पकाने और खाने के बाद बातनों को साफ करने के लिए भी पानी हमें जरूरी है. Washing clothes. बच्चों, क्या आप बिना पानी के कप्रे दो सकते हैं? नहीं ना? कप्रे दोने के लिए भी पानी बहुत जरूरी है. Watering the plants. बच्चों, क्या आप जानते हैं, जिस तरह आप पानी के बिना जीवित नहीं रह सकते, उसी तरह पेड़ पौदे भी पानी के बिना जीवित नहीं रह सकते. वो मुर्जा जाएंगे और सूख जाएंगे अगर उन्हें डेली पानी ना दिया जाए. इसलिए हमें पेड़ों में डेली पानी देना चाहिए. बच्चों, I hope आपको समझ आ गया होगा कि पानी के यूज क्या क्या है? Water the uses of water. Thank you.